आज हम merge sort देखने वाले हैं। पहले हमने कुछ क्वेश्चंस देख लिए थे तो merge sort पे आते हैं और क्या क्या है इसमें बहुत इजीली तुम्हें पता होगा, क्योंकि हम इसको पहले भी एक बार हमने फाइंड मैक्समैन में भी इसको देख रखा है। तो इनपुट क्या होगा इसमें, एरे ऑफ एन एलिमेंट्स, ठीक है, एन एलिमेंट्स का एरे मिलेगा और आउटपुट में sorted array of N elements हम करेंगे, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल अगर आपके पास एक एरे 50 80 20 16 ये सारे वैल्यूज़ दे रखी हैं, one two three four five six मान के चलते हैं इंडेक्सिंग है, ठीक है, ज़ीरो से नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे हम किस तरह से चीज़ों को करेंगे, ये प्रीवियसली फैमिलियर हो तुम इस चीज़ से, हम पहले भी कवर कर चुके हैं, ये थर्टीन्थ वीडियो है। तो ए यानी एरे वन से लेके सेवन तक जा रहा है, है ना, और ये कॉम्बिनेशन वन जो है ये इन दोनों से बना है, दैट इज़ बीच में से हम क्या करेंगे, मिड जो होगा I plus J by two होगा, तो one plus seven is eight by two is four, तो वन से फोर जो है वो यहाँ तक तोड़ दिया एंड फाइव से seven is here. Similarly one से फोर का डिवीजन हुआ वन से टू तक और थ्री से फोर तक, वन से टू जो है at the end A one comma one और ये टूटा ए टू कॉमा टू, यानी एरे ऑफ सेम एलिमेंट को ही ले रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे करते करते सबके साथ यही हुआ, बस एट द एंड यहाँ पे क्या हुआ, जब फाइव से सेवन हुआ, हेयर फाइव से सेवन, तो इसमें मिडिल पोजीशन पे सिक्स आएगा, तो फाइव से सिक्स तो इन्होंने इस साइड रख लिया एरे के साथ, बचा सेवन, तो A seven comma seven is here, उसके आगे ये नहीं जा सकता, यानी क्योंकि है ही नहीं उसके आगे कुछ। तो ए फाइव कॉमा फाइव और सिक्स कॉमा सिक्स अगले लेवल तक भी गए। तो होगा क्या कि सी वन ये है, सी टू ये है, तो इसको सॉल्व करने के लिए हमेशा ऐसे बोलते हैं कि फंक्शन कॉलिंग सीक्वेंस है ना, प्री ऑर्डर ये पोस्ट ऑर्डर बता चुका हूँ मैं आपको पहले भी कि फंक्शन कॉलिंग सीक्वेंस जो है सी वन से लेकर सी थर्टीन तक जाएगा, यानी पहले रूट होगा, फिर उसके बाद लेफ्ट, फिर राइट। तो सी वन हुआ, फिर लेफ्ट पे गए सी टू, यहाँ रूट हो चुका है यानी अब सी थ्री जाएंगे, यहाँ रूट हो चुका है, यहाँ गए सी फोर, अब सी फोर गए तो राइट में आएंगे सी फाइव, ठीक है, यहाँ गए तो यहाँ सी सिक्स पे आएंगे, then C seven, C eight, then C nine finally यहाँ आएगा C ten, C eleven, twelve and then thirteen. तो ये हो गया हमारा प्री ऑर्डर एग्जीक्यूशन, ठीक है। और नीचे जो है पोस्ट ऑर्डर है, post order function execution order कि एग्जीक्यूट कैसे होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले एग्जीक्यूट ये वाला होगा C four, then C five, तो यहाँ सी फाइव लिखा और ये दोनों एग्जीक्यूट हो गए। तो उसके बाद सी थ्री एग्जीक्यूट होगा दिस, देन सी सेवन ये वाला, क्योंकि हमें इन दोनों का कॉम्बिनेशन यहाँ चाहिए है ना, और ये मिल गया तो हमें ये तब तक नहीं मिलेगा जब ये पूरा ना हो जाए, तो इसलिए सी सेवन, क्योंकि सी थ्री के बाद सी थ्री एक बार मिल गया तो सी सेवन सी एट का कॉम्बिनेशन से सी सिक्स मिलेगा, देन सी टू मिलेगा, ठीक है। सी टू मिलने के बाद अगेन हम नीचे आ जाएंगे सी इलेवन पे, सी ट्वेल्व पे, इन दोनों से सी टेन मिलेगा, देखो यहाँ देखते हुए जाओ, फिर सी थर्टीन और इनसे सी नाइन बनेगा और फाइनली सी वन पे, ये सी वन है, हाँ। तो ये स्टैक में इस तरह से स्टैक स्पेस जो होगा number of level in recursion tree होगा। तो यहाँ देखो फोर यूनिट्स दे रखी हैं, है ना, वन टू थ्री फोर, चार लेवल्स हैं। तो हम ये जो है ऐसे पेरेंट सिबलिंग, यहाँ पे तो एक दूसरे के सिबलिंग है, देखो सी वन जो है अकेला ही है टॉप पे, उसके बाद सी टू और सी नाइन ये दोनों। ये सेम पोजीशन पे रहेंगे साइमल्टेनियस काम होगा, ठीक है? तो स्टैक स्पेस खाली होता है, जैसे ये वाला सी टू अगर लेवल हो गया तो इसके लिए चलेगा अलग, इसी लेवल पे। तो फोर लेवल से number of levels in recursive tree ठीक है? तो इसमें एक नोट लिखा है नीचे, कह रहे हैं कि merge algorithm input is two sorted sub arrays ठीक है? ये चीज़ का ध्यान रखना और here combine मतलब मर्ज है। जब मैं बोल रहा हूँ ना सी मतलब कंबाइन ये दोनों कंबाइन होके जा रहे हैं, है ना? तो कंबाइन करने का मतलब यहाँ पे merge sort में मर्ज कहलाता है, ठीक है? तो मर्ज करना कंबाइन करना एक बात है और मर्ज algorithm बहुत ध्यान से देखना, मैं merge sort बता रहा हूँ कन्फ्यूज़न होगी। merge sort जो है वो वो तब होता है यूजिंग मर्ज algorithm तो मर्ज algorithm देखते हैं हाँ, दोनों ही देखेंगे merge sort क्या होता है मर्ज algorithm क्या होता है, अंतर क्या होता है इनमें। बस इस चीज़ का ध्यान रखो मर्ज algorithm का इनपुट जो होता है वो two sorted array sub arrays होता है, ठीक है? और merge sort का इनपुट क्या होता है? An array of n elements ठीक है? थोड़ा बहुत समझ में आ ही रहा होगा। तो एक बार मर्ज algorithm देख लेते हैं, ठीक है? जैसे यहाँ पे आपको दे रखा है वन से टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी और eleven twenty one thirty one forty one. अब ये दोनों जो हैं मैंने आपको पहले ही बताया कि मर्ज algorithm का इनपुट जो होता है वो टू सॉर्टेड सब सब एरेज होता है ना। तो मान लो यहाँ से लेके यहाँ ये दोनों जो है सॉर्टेड है अपने आप में, ये दोनों सब एरेज, ठीक है। मैं एग्जांपल वन एग्जांपल टू दिखाऊंगा और उसके बेसिस पे मर्ज algorithm समझते हैं। तो जब होगा क्या कि हम मर्ज मर्ज algorithm का यूज़ merge sort में करते हैं डेफिनेटली, मगर करेंगे क्या कि टेन और इनिशियली टेन और इलेवन का कंपैरिजन होगा और जो छोटा है वो है टेन, तो यहाँ टेन को रख दिया जाएगा। अगला कंपैरिजन होगा ट्वेंटी और इलेवन का, इलेवन यहीं पे रहेगा, तो ट्वेंटी इलेवन का कंपैरिजन हो, इलेवन आ गया यहाँ पे। फिर कंपैरिजन होगा ट्वेंटी और ट्वेंटी वन का, तो ट्वेंटी और ट्वेंटी वन में ट्वेंटी आ गया। ऐसे करके फाइनली चलेगा। और एट the end जो होगा आखिरी का फोर्टी वन जो मैंने यहाँ दिखा रखा है, है ना, क्योंकि एक बार फोर्टी और फोर्टी वन में कंपैरिजन हुआ आखिरी के दोनों में तो फोर्टी आ गया, तो फोर्टी वन के लिए कोई कंपैरिजन ही नहीं चाहिए, है ना। तो लास्ट नो कंपैरिजन, ये है वर्स्ट केस, ठीक है। ये कौन सा केस है? वर्स्ट केस, क्योंकि यहाँ पे हम कितने सारे कंपैरिजन कर रहे हैं। तो कंपैरिजन देखो, फोर फोर, ये फोर है ना total, one two three four, one two three four, four four का कंपैरिजन के लिए हमने कितने, मतलब यहाँ पे अगर चार चार सब सब एरेज के एलिमेंट्स हैं उनके कंपैरिजन के लिए सेवन टाइम्स लग रहा है, one two three four five six seven, seven time comparison लग रहा है, है ना। और similarly n by two n by two के लिए कितना होगा, n by two plus n by two minus one, that is n minus one, और एम और एन के लिए m plus n minus one. तो ये कंपैरिजन की बात हो गई। अब बात आती है मूव्स की, ठीक है। मूवमेंट क्या क्या है, मतलब जो एरेज हैं उनको तो मूव करना पड़ेगा, है ना। फोर्टी वन जो है वो भले यहाँ से यहाँ यहीं पे रुका, मगर हमें ये एरे बी है, ये ए है, ये बी है, तो ये दोनों अंतर है ना इनमें, तो मूवमेंट तो हुई है। तो four plus four comma four यानी चार चार के सब एरे हैं, तो मूवमेंट तो रहेगी चारों की, तो यहाँ आठ हो गया, यहाँ एन हो गया, या एम प्लस एन हो गया। तो मूवमेंट भी प्ले करती है एक इंपॉर्टेंट रोल और इवन डोमिनेट करती है। कैसे? क्योंकि टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में कंपैरिजन और मूवमेंट दोनों देखे जाते हैं। कंपैरिजन तो भले ही कम लग गए, है ना, कुछ केसेज होता है, अभी देखो ये तो वर्स्ट केस था, नीचे वाला बेस्ट केस दिखाऊंगा अभी एग्जाम्पल टू, तो उसमें कंपैरिजन और कम लगेंगे। तो मूव्स जो है वो डोमिनेट करते हैं तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी मूव्स पे डिपेंड करेगी। तो फोर फोर का एरे होगा तो एट हो जाएगा N by two N by two के लिए। एन हो जाएगा या बिग ऑफ़ एन कह लो, या अलग अलग एरे का साइज़ है तो big of M plus N कह लो। अब एग्जाम्पल टू देखो जो है बेस्ट केस एक तरह से। ठीक है तो यहाँ पे क्या है कि forty fifty sixty seventy eighty ninety हमने सॉर्ट कर रखे हैं पहला सब एरे दूसरा सब एरे जो है छोटा है टेन ट्वेंटी थर्टी मगर वो तीन एलिमेंट्स का है पीछे। तो ये छः एलिमेंट्स का ये तीन एलिमेंट्स का है। ठीक है, और बी जो है एरे बी जो बना गया, बनाया गया है, वो कैसे बना है? थोड़ा इसको देखते हैं कि कंपैरिजन्स हुए हैं फोर्टी और टेन में। पहले पहले एलिमेंट में तो टेन डेफिनेटली जीता है मतलब छोटी वैल्यू है। फोर्टी और ट्वेंटी में कंपैरिजन हुए ट्वेंटी फोर्टी और थर्टी में कंपैरिजन हुए थर्टी। ये तीनों की वैल्यू आ गई तो इसके बाद यहाँ कुछ बचा ही नहीं। तो at the end no comparison रहे इन सभी एलिमेंट्स में तो एज it is यहाँ से उठ के आ गए, है ना? तो ऐसा केस भी होता है। यहाँ पे बेस्ट केस लिख रखा है। तो best case of merge algorithm क्या है? आ, मैं इसको थोड़ा नीचे कर देता हूँ कि best case of merge algorithm whenever comparison is going on the element coming from same subgroup and that should be smaller one. ठीक है, बार बार देखो तुम टेन ट्वेंटी थर्टी से ही इसी ये तीन एलिमेंट वाले, देखो मैं आराम से बताता हूँ, ये छः एलिमेंट है, ये तीन एलिमेंट है, ये स्मॉलर है, ये सब ग्रुप है, हाँ, और बार बार एलिमेंट कहाँ से आ रहा है, यहीं से आ रहा है। तो यही कह रहे हैं best case for merge algorithm कब होगा, जब कंपैरिजन होगा elements coming from same sub group and that should be of smaller one. ठीक है, तो यहाँ मूव्स की बात कर लेते हैं, क्या क्या मूव्स हुए, क्या कंपैरिजन हुए, और अल्टीमेटली टाइम जो है वो मूव्स पे डिपेंड करता है, ये तो पता ही है। तो मूव जो है वो छः एलिमेंट थे एक सब एरे में, दूसरे में तीन, तो मूव्स जो है नौ, फिर यहाँ पे एन, यहाँ पे एन प्लस एन, ये तो मूव्स का तो पता ही है। कंपैरिजन कम होते हैं क्योंकि यहाँ चार एलिमेंट से तीन के कंपैरिजन हुए तो तीन है ना, बाकी अगर चार और चार के होते तो चार, मिनिमम जो जाएगा एम कॉम एन, मिनिमम वैल्यू को पकड़ लेंगे। तो नोट पॉइंट क्या है, as array B is also taken it is called out place merge algorithm. तो अभी तक तुमने देखा मैं एरे ए और बी दोनों ले रहा था, है ना, एरे ए की वैल्यूज़ को बी में डाल रहा था, तो हम इसको बोलते हैं आउट प्लेस मर्ज algorithm. अब आउट प्लेस से समझ में आता है कि कुछ इन प्लेस भी होता होगा, इन प्लेस क्या होता है ये भी देखते हैं, कंक्लूजन्स पे आते हैं। Out place merge merge merging two sorted arrays each of size M and N will take O M plus N every case में, क्योंकि टाइम जो है कॉम्प्लेक्सिटी मूव्स पे डिपेंड करती है, ये चीज़ें पता है तुम्हें। अभी भी दिखाया मैंने तुम्हें कि एम प्लस एन लग रहा है, है ना, मूवमेंट तो दोनों साइड से हो रही है, तो एम एलिमेंट है एन एलिमेंट है, दोनों का एम प्लस एन लग रहा है एवरी केस में, आउट प्लेस में। एक इन प्लेस भी होता है, merge merging two sorted array, ठीक है, दो सॉर्टेड एरेज को मर्ज कर रहे हैं इन प्लेस, यानी ए, उसी एरे के अंदर, तो वो जो होगा वो ओ एम इंटू एन लेगा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हर केस में। कैसे, तो वही एग्जाम्पल है। देखो मैंने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ लिख दिया, ये पचास साठ सत्तर अस्सी, अभी जो कटा हुआ है वो मत देखना, जो वैल्यू है वो देखना, मैं बता रहा हूँ क्या कटा हुआ है क्या नहीं है। पचास साठ सत्तर अस्सी ये लिखा हुआ है, सॉर्टेड है पहला एरे, दूसरा है दस बीस तीस चालीस, सॉर्टेड है। तो इसमें क्या है एम इंटू एन आ रहा है, रीज़न बीइंग कि कंपैरिजन होगा पचास और दस में डेफिनेटली, तो जीतेगा कौन दस, तो क्या करेगा दस, ये दस जो है वो यहाँ आ जाएगा, है ना? हम कर क्या रहे हैं? मतलब एन बाई टू केसेस में चेक कर रहे हैं ना, ये तो पूरा टोटल एरे एन है तो एन बाई टू में चेक होगा। तो यहाँ पे यहाँ पे दस हटके यहाँ आ गया तो पचास वैल्यू यहाँ आ गई। पचास को जाना तो था ही। अब पचास यहाँ पे आ गया, हम ऐसा तो नहीं कर सकते कि यहाँ पचास रहने दें, क्योंकि इस, इसको सॉर्टेड बनाना पड़ेगा। तो सॉर्टेड बनाने के लिए इसको कितने आ, क्या क्या करेंगे हम? एन बाई टू में ट्रैवर्स करेंगे तो एन बाई टू एरे के लिए। तो पचास और बीस में चेक हुआ, कौन बड़ा है? पचास बड़ा है तो बीस काट के पचास कर दिया, ये काट के बीस कर दिया, समझ रहे हो? फिर पचास और तीस में कंपेरिजन हुआ, ये काट के पचास कर दिया, ये काट के तीस कर दिया, फिर यहाँ तो पचास यहाँ आया, फिर यहाँ चालीस आया तो अल्टीमेटली सॉर्टेड बनाया गया है। फिर साठ और बीस में कंपेरिजन हुआ, इस वाले साठ और इस वाले बीस में, ठीक है, क्योंकि मिनिमम बीस था ना यहाँ पे। अब काट के यहाँ पे सिक्सटी करा है, यहाँ पे ट्वेंटी, और सिक्सटी को भी मूव करना है तो ये भी एन बाई टू, समझ रहे हो कितना क्या चक्कर लग रहा है। तो इस वजह से N by two into N by two that is T N square, या अगर डिफरेंट साइज है तो O of N cross M या एन इंटू एम, ठीक है। तो इन प्लेस में वर्स्ट केस में एम इंटू एन आएगा, या N by two dot N by two. तो in in place space took less but time is increase, तो don't consider. तो तुम्हें एक बात बताओ, स्पेस की दिक्कत है या टाइम की? देखो स्पेस तो मिल जाएगा, टाइम नहीं मिल पाएगा। टाइम एक बार गया हाथ से तो गया, है ना। तो एक छोटे छोटे से फ़ोन के अंदर भी इतना जीबी का डेटा स्टोरेज होता है, तो हमारे लिए स्पेस की कंपेरेटिवली कम दिक्कत है टाइम से, है ना, इसलिए हम इन प्लेस को ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं। अब merge sort एल्गो को देख लेते हैं एक बार, that is नीचे, ये इसको सेट करता हूँ मैं, फिर आता हूँ। तो देखो इसमें क्या है, merge sort algorithm है ना, और merge sort लिखा ए आई जे। अगर आई और जे बराबर हैं तो रिटर्न ए आई कर दो, यानी एलिमेंट कितना है, एक ही एलिमेंट है तो वही एलिमेंट रिटर्न कर दो, ठीक है। अब ये merge sort की बात हो रही है, कौन सी algorithm की बात हो रही है, merge sort की। इससे पहले मैंने क्या दिखाया तुम्हें, मर्ज algorithm. तो मर्ज algorithm और merge sort में अंतर है। हम भले ही merge sort पढ़ रहे हैं मगर उसमें मर्ज algorithm का यूज़ होता है, ठीक है। तो देखो इनिशियली अगर एक ही एलिमेंट है तो रिटर्न कर दो वही एलिमेंट, और क्या कर सकते हैं, वरना मिड पे आओ और merge sort लगा दो कहाँ से कहाँ तक, आई से लेके मिड तक, और दूसरी बार merge sort लगा दो मिड प्लस वन से लेके जे तक, है ना, यानी पूरा कवर हो गया, दोनों हिस्से को बांटा गया, वो कवर हो गया। और ये मर्ज लगानी पड़ी एक नई algorithm जो कि हम, मैंने तुम्हें इससे पहले ही समझाई कि मर्ज algorithm यही होती है। इसमें क्या लेंगे, ए लेंगे that is array, आई लेंगे that is initial, फिर मिड, फिर मिड प्लस वन, फिर जे, यानी उन दोनों को कंबाइन करके फाइनल जो बनेगा वो मर्ज algorithm की हेल्प से बनेगा, और रिटर्न करेंगे ए को, ठीक है। नीचे वाली बात पे बताता हूँ, मगर ये पहले ये देख लो, या नीचे वाली बात पे आ, आ ही जाते हैं। ये देखो कह रहे हैं कि more than log n space extra, तो होता क्या है, स्पेस की बात होती है, यहाँ पे आउट प्लेस दिखा रहा है, है ना। एक चीज़ तो समझ गया ना, इन प्लेस में दिक्कत तो हो रही है क्योंकि उसमें, उसमें टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा है, एन इंटू एम जो है ज़्यादा होता है एन प्लस एम से, है ना। तो अगर more than log n space extra ले रहे, ले रहे हैं तो आउट प्लेस होता है।
लॉग इन से ज़्यादा स्पेस एक्स्ट्रा है तो आउट प्लेस है। देखो, ऐसा तो है नहीं कि तुम इन प्लेस के लिए कुछ अलग से स्पेस यूज़ ही नहीं करोगे। यूज़ तो हो गई, है ना? तो वो बस ध्यान रखना लॉग इन से कम होना चाहिए इन प्लेस के लिए। बस फॉर the timing बता रहा हूँ, हम यहाँ तो आउट प्लेस यूज़ कर रहे हैं। तो n by two plus n by two that is O of n में हो रहा है। अब देखो मर्ज algorithm के अंदर हो क्या रहा है। तो हमने क्या करा, यहाँ पे merge A I mid mid plus one J सब कुछ लिया M is equals to one मान लिया इनिशियली जब तक आई हमारा छोटा है बराबर है मिड से एंड एंड के जो है हमारा वो छोटा है बराबर जे से, है ना? तो थोड़ा फील कर पा रहे हो कि हम जे जे जो है वो लास्ट एलिमेंट है आई मिड जो है वो बीच का एलिमेंट है। तो अगर A I greater than A K हो गया, हम कंपैरिजन कर रहे हैं जैसे अभी मैंने तुम्हें एग्जांपल बताया दो, है ना? बेस्ट केस वर्स्ट केस वाले, वही कंपैरिजन हो रहा है। अगर ए आई बड़ा निकला ए के के तो हम क्या करेंगे? इसका मतलब ए के छोटा है तो सॉर्टिंग में तो छोटा एलिमेंट पहले आता है ना तो B M is equals to A K ठीक है तो हम जो बी नाम का एरे बनाए थे, क्योंकि आउट प्लेस की बात हो रही है तो नया एरे बनाएँगे, उसमें ए के एलिमेंट को रख दिया जाएगा क्योंकि वो छोटा है, और दोनों को प्लस कर दिया जाएगा M plus plus K plus plus ठीक है एम को तो बढ़ाए एम को बढ़ाएँगे आगे, और के को बढ़ाएँगे, यहाँ आई को नहीं बढ़ाएँगे क्योंकि आई का कंपेरिजन दोबारा चलना है, ठीक है, अब इसको दोबारा कंपेयर करके देखेंगे। एल्स केस में B M is equal to A I अगर ए आई छोटा निकला तो फिर M plus plus I plus plus ठीक है सेम चीज़ है। और अगर ऐसे वाइल का लूप हो जाता है तो remaining element copy to B array जैसे कि वो बेस्ट केस दिखाया था मैंने, सारे एलिमेंट्स कॉपी हो गए थे बी एरे में। तो आउट प्लेस में ओ एम प्लस एन या O of n by two plus n by two या ओ ऑफ़ एन में हमारा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा है। तो अभी जो हमने algorithm देखी merge sort की, उसका रिलेशन देख लेते हैं टाइम के रिस्पेक्ट में। तो time of merge sort n O of one रहेगा एन अगर वन है, और ओ ऑफ़ वन डिवाइड के लिए वो जो हमने मिड निकालने की कोशिश की थी, और two T n by two हमने दो बार merge sort को कॉल किया था, और कंबाइन करने के लिए ओ ऑफ़ एन टाइम लगेगा, क्योंकि ये जो है वो मर्ज algorithm है। मर्ज का मैंने बताया एम प्लस एन कह दो या ओ ऑफ़ एन कह दो कंबाइन करने के लिए, अभी अभी बताया है ना। तो इस तरह का कुछ याद आ रहा होगा तुम्हें कि इन दोनों को मैंने फाइनली एन कंसीडर कर दिया है ना, कि एन टाइम लेगा अगर डिवाइड एंड कंबाइन को मिला दिया जाए। और फिर जब इसको आगे देखेंगे तो टी की जगह टू टी एन बाय, ये क्या कर रहे हैं हम सब्सटीट्यूशन कर रहे हैं, आगे आगे जाके ओ लॉग एन लॉग एन में जाएगा। सेम चीज़ है जो हम काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं। ये स्टैक स्पेस होगा और ऐसे है कि एन जो है वो दो हिस्सों में बट रहा है, n by two n by two, फिर ये n by four n by four, और हर बार एन बाई टू ही आ रहा है क्योंकि एन जो है वो एग्जैक्टली एन दिखा रहा है ना, तो जो वैल्यू है वही रहेगी। तो टोटल टाइम से लॉग एन टाइम से, तो स्टैक स्पेस तो लॉग एन हो गया। और इसमें फाइनली जाके जब वैल्यू पुट करेंगे स्टैक के की वैल्यू, जो जो के की वैल्यू हम करते थे है ना, यहाँ वैल्यू मान के, जिसने नहीं रिवाइज नहीं करा है सब्सटीट्यूशन मेथड कर लो, उसको आसान लगेगा ये। तो फाइनली हमारा एन लॉग एन आ रहा है एवरी केस में, ठीक है। तो ये हमारा रिकरेंस रिलेशन ऑफ टाइम है।
ठीक है? तो merge sort में टाइम जो है वो एन लॉग एन है। अब स्पेस की बात करते हैं तो merge algorithm plus stack space ठीक है? स्पेस की बात आती है तो मर्ज algorithm के लिए एन जाएगा क्योंकि हमारा बी एरे बनाया गया था, याद हो अभी मैंने बताया तुमको। स्टैक स्पेस तो लॉग एन ले रहा है, जैसे कि अभी दिख रहा है तुम्हें, है ना? स्टैक स्पेस जो है वो लॉग एन ले रहा है, तो फाइनली जो है इन दोनों का सम जो होगा वो एन ही रहेगा क्योंकि आउट प्लेस है, है ना? मर्ज algorithm इन दोनों में से कौन बड़ा है? एन बड़ा है, तो ठीक है। ठीक है, अब बात आती है कुछ क्वेश्चंस पे जो कि कुछ अतरंगी क्वेश्चन है कि हमने ठीक है पढ़ लिया merge sort, मगर जब तक क्वेश्चन नहीं होंगे हम कैसे मान ले कि हमने पढ़ लिया है, हमें सच में आ गया है। तो क्वेश्चन जो है अतरंगी है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, नहीं आएगा तो, मगर समझ समझाऊँगा तब तो आना चाहिए। ठीक है, how much time it will take to convert log n sorted sub arrays. Log n की जगह ऐसे बोल, जैसे मैं बोलूँगा 800 सॉर्टेड सब एरेज दे रखे हैं, 800 छोटे छोटे सब एरेज दे रखे हैं, ठीक है, ऐसा कुछ समझो, क्योंकि लॉग इन देख के हमारा दिमाग घूम जाता है, इसको दिमाग में कैसे सोचें, ऐसा मन करता है ना। तो मान लो 800 छोटे छोटे सॉर्टेड सब एरेज दे रखे सॉर्ट करके, ठीक है, और ईच ऑफ साइज, हर एक का साइज मान लो दो दो का है, है ना, वन टू एक हो गया, थ्री फोर एक हो गया, फाइव सिक्स, है ना, ऐसे करके 800। ठीक है, ये कॉम्प्लेक्स है इसलिए बता रहा हूँ। Into single sorted sub arrays with n elements, तो हमें कुछ इस तरह का यही देख लो, डायग्राम ही देख लो, है ना। तो अब आठ सौ आठ सौ सब भूल जाओ, ये देखो एक दो तीन चार log n minus one log n, यानी टोटल सब एरेज है। अब इनको जोड़ जाड़ के एट the end final बनाना है हमें, यही खेल है इस क्वेश्चन का। और इनका साइज़ कितना दे रखा है बताओ, साइज़ दे रखा है एन बाय लॉग एन, ठीक है। तो वैल्यू से घबराना नहीं है, बस इतना ध्यान रखो। तो इसका साइज़ हो गया n by log n, n by log n, सबका size n by log n. और कितने टोटल है, ये लॉग एन है, तो हमने देख लिया लॉग एन है। तो जब इन दोनों को आपस में मिलाया जाएगा तो लॉग एन बाई टू बचेंगे, है ना, टू की पावर वन है, लॉग एन बाई टू बचे। और हर एक का अंदर की बात क्या हो गई, अंदर का साइज़ क्या हो गया, two n by log n, है ना। मतलब एक तो है कि कितने सॉर्टेड सब एरेज हैं, तो सॉर्टेड सब एरेज का नंबर जो है हाफ हो गया क्योंकि जो दो कंबाइन हो रहे हैं, ठीक है, तो वो यहाँ लिख दिया मैंने। फिर है साइज़ जो था पहले एन बाय लॉग एन था, अब क्या हो गया, साइज़ बढ़ गया ना, दो मिला के एक हो गया, तो two n by log n. इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो सब कुछ कट के एन आ जाएगा। देख खुद ही देख लो। आगे जाके अगले स्टेप में four n by log n करा तो उसमें भी क्या होगा, फोर यानी टू का स्क्वायर, और लॉग एन बाई टू का स्क्वायर भी हो रहा है क्योंकि ये सब भी मिलके छोटा हो रहे हैं, है ना, तो यहाँ से भी कट के एन आ जाएगा। कितना इंटरेस्टिंग है। और एट the end मान के चलो के पॉइंट पे जाके वन हो रहा है वो, मतलब एक सिंगल, क्योंकि बना रहे हैं ना सिंगल सॉर्टेड सब एरे, तो ऐसा केस मान लेते हैं लॉग एन बाई टू की power k is equal to one है, तो के की वैल्यू लॉग लॉग एन हो गई। ठीक है, इस क्वेश्चन पे ज़्यादा ध्यान देना क्योंकि समझ समझते टाइम समय लगता है, है ना। तो यहाँ पे के की वैल्यू लॉग लॉग एन हो गई, हम ऐसा एक प्लेस मानते हैं जहाँ पे एक सिंगल रहेगा जो कि फाइनल होगा, तो इसका मतलब के की वैल्यू हमें मिल गई, ये टोटल एन बार जा रहा है, तो फाइनली क्या होगा, O of n log log n. तो एन तो टाइम्स ये है और के की वैल्यू क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, है ना, तो के की वैल्यू में मल्टीप्लाई कर देंगे n, that is n log log n is the time complexity.
अगला क्वेश्चन देखो। How much time it will take to merge sort a sorted है सब एरेज इस बार ए सॉर्टेड सब एरेज है, पहले लॉग इन थे ना। Each of size B into single sorted arrays ठीक है सेम क्वेश्चन है, बस यहाँ पे ए और बी दे दिया है। पहले हमें यहाँ पे लॉग दे रखा था log n sorted sub arrays into n by log n है ना, ऐसा कुछ दे रखा था। तो यहाँ पे हम वन से लेके ए तक गए और बी बी इनका क्या साइज़ है टू बी हो गया फोर बी हो गया सेम सेम सिस्टम है। और यहाँ पे हमारा ए बाय टू की पावर वन क्योंकि यहाँ पे पहले टोटल ए थे, ये ए एलिमेंट्स थे, अब यहाँ पे ए ए का हाफ़ हो जाएगा, यहाँ ए का आ, मतलब ए के हाफ़ का भी हाफ़ हो जाएगा दैट is एक ए बाई टू की पावर टू है ना? और साथ में इन दोनों को एक साथ मिला दिया तो साइज़ जो हो जाएगा टू बी हो जाएगा तो यहाँ टू बी लिख दिया। इससे कटा ए बी आ गया ए बी आ गया ए बी आ गया। तो ए बी तो हमें समझ में आता है, मगर के की वैल्यू क्या हो जाएगी? बताओ। के की वैल्यू जो होगी वो ए बाय टू की पावर के होगी, है ना? पहले लॉग आ रहा था, है ना? कितना चीज़ें रिलेट हो रही है ना तो ऐसे क्वेश्चन के लिए भी तैयार रहना। ए बाय टू की power k is equals to one ठीक है कि किस पावर के लिए ए बाय टू की पावर के किसकी वैल्यू वन आ जाए। हम्म तो यहाँ पे के की वैल्यू होगी लॉग ए बेस टू तो finally a b log a base two is the time complexity अगला क्वेश्चन देखो। कह रहे कि how much time it will take to convert n element array into log n sorted sub array each of size n by log n देखो, हमेशा क्वेश्चन ऊपर नीचे सिमिलर लगेंगे और क्वेश्चन वाला कुछ भी पूछ सकता है। तो यही वो उदाहरण है। इस बार क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि कितना टाइम लगेगा, यानी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी पूछ रहा है, ठीक है। It will take to convert n element array इस बार हमें एन एलिमेंट का एरे दे रखा है। Into log n sorted sub arrays each of size n by log n यानी हमें जो है वो एन एलिमेंट्स दे रखे हैं। इसको बनाना क्या है? एट the end हमें सिंगल एरे नहीं बनाना। इस बार हमें क्या बनाना है? लॉग एन एरेज बनाना है। Log n sorted sub arrays बनाना है। यानी कहीं बीच की बात कर रहा है, ठीक है? मतलब हमें एट the end एक सॉर्टेड एरे नहीं बनाना, यहाँ पे log n sorted sub arrays बनाने हैं। तो स्टार्ट हम एन से करेंगे। एन हमारे पास छोटे छोटे एन दे रखे हैं सब एरेज और उसके बाद उन दोनों का अभी एक एक एलिमेंट है उसके अंदर, है ना? और उसको बाद दो हो गए, फिर चार हो गए, ऐसे करके ऊपर जा रहे हैं। तो आपको पता है इनिशियली क्या है एन बाई टू हो जाएँगे, क्योंकि इनिशियली एन है तो उसका आगे जाके जब दो एक में मर्ज हो जाएँगे तो एन बाई टू हो जाएँगे, हाफ़ हो जाएगा। और साइज़ हो जाएगा टू का हो जाएगा तो कट कुट के एन आ गया, फिर जाके एन आ गया, फिर एन आ गया, सेम चीज़। के की वैल्यू निकालना थोड़ा यहाँ पे हो सकता है, क्योंकि हमें बनाना है लॉग एन तो एन बाई टू की पावर के को हमें क्या करना पड़ेगा, लॉग एन करना पड़ेगा। जब टेकिंग लॉग बोथ साइड लेंगे तो इस तरह से के की वैल्यू आ जाएगी, है ना, उधर बेस के। तो log n minus log log n is equal to value of k. तो फाइनली हमारा आंसर जो आएगा वो एन से मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा इंटू के। तो के की वैल्यू को एन से मल्टीप्लाई करा, तो जब चेक करके देखा कौन बड़ा है, क्योंकि जब सब्ट्रैक्शन होता है तो इन दोनों में से कोई एक लेंगे, तो n log n is the answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, consider the following array, array दे रखा है हमें और कंसीडर द फॉलोइंग एरे ऐसे करके दे रखा है what will be the output after second pass of the straight two way merge sort algorithm ठीक है, बहुत ईजी क्वेश्चन है। सेकंड पास में पूछ रहा है। देखोगे तुम बोलोगे लग नहीं रहा है कि ये कंप्यूटर वाले बच्चे करते हैं, है ना? क्योंकि तुम भी कर सकते मतलब ईजी है है ना? तो बोल रहे second pass of the straight two way merge sort बहुत टर्म का यूज़ करा गया है, पहले जान लेते हैं क्या क्या ध्यान में रखना है। नोट क्या है? Repeated element order will not change after sorting for example यहाँ तुम्हें कोई रिपीटेड दिख रहा है क्या? थर्टी टू थर्टी टू है ना? वैसे मैं ढूंढा मैंने, मगर पीछे जाके बता ही दूँगा रिपीटेड थर्टी टू है। तो ऑर्डर चेंज नहीं होगा, ये वाला थर्टी टू जो है ये वाले शर्मा जी, ये वाले शर्मा, ये वाले शर्मा जी पहले आएँगे, ठीक है? भले ही दोनों की कास्ट मतलब ऐसा समझ रहे हो, जो पहले था वो पहले ही रहेगा, और इसको हम कहते हैं स्टेबल सॉर्टिंग algorithm भाई इसमें खास बात क्या है, जो पहले था वो पहले ही रहेगा। खास बात ये है कि ऐसा हर बार नहीं होता, है ना? We will learn quick sort तो वो स्टेबल नहीं है merge sort स्टेबल है। तो अभी तो मर्ज पढ़ रहे हैं तो वो तो स्टेबल दिख रही होगी। तो in above first thirty two will come first then second thirty two आएगा। देखो पीछे पन्ना पलटता हूँ। सो यहाँ देखो, मैंने सारे एलिमेंट्स लिख दिए, ठीक है? और ये दोनों थर्टी टू को ए और बी से डिफाइन भी कर दिया फॉर डिफ्रेंशिएटिंग जब ये दोनों को आपस में मिलाया तो फिफ्टी फाइव पहले आएगा नाइन्टी बाद में ट्वेंटी थ्री पहले आएगा सिक्सटी वन बाद में एटीन पहले आएगा थर्टी टू बाद में, ऐसे करा। ये हमारा आउटपुट आफ्टर फ़र्स्ट पास समझे? तो ये है हमारा फ़र्स्ट पास का आउटपुट फिर आगे बढ़े, ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, है ना? तो टोटल तो दस ही हो रहे हैं ये, है ना? हर बार टोटल दस होंगे, जैसे वो एन आ रहा था बार बार, है ना? तो रिलेट हो रहा है। अब इन दोनों को मिला है यहाँ पे तो ट्वेंटी थ्री फिफ्टीन सिक्सटी मतलब fifty five sixty one ninety समझ में आ रहा होगा कि छोटे से असेंडिंग ऑर्डर में बढ़ते क्रम में लगाना है। यहाँ पे भी बढ़ते क्रम में लगाया तो ये वाला थर्टी टू पहले आ गया, ये वाला बाद में है। ये हमारा आउटपुट आफ्टर सेकंड पास तो यहाँ मैंने लिखा है आउटपुट ऑफ़ सेकंड पास का ये आंसर आ गया। यानी क्वेश्चन में देखना है, अगर twenty three fifty five sixty one ninety eighteen twenty six ऐसे करके लिखा हुआ है ना कोई ऑप्शन तो वही दैट इज़ आंसर मगर हम एक स्टेप और आगे जाते हैं, इस क्वेश्चन का सारा उर्जा पुर्जा खोल देते हैं दैट इज़ आगे बढ़े तो थर्ड पास में गए फोर्थ पास ये चीज़ देख रहे हो, ये एक बार है तो आगे जोड़ ही नहीं रहा है एट द एंड जोड़ रहा है जब यहाँ पे दो हुए। तो output after third pass output after fourth pass this is the final sorted array तो यहाँ खास बात देखने लायक ये थी कि पहले तो लॉग इन तक जा रहा है और टेन जो है वो एन की वैल्यू है तो टेन लॉग एन एन की वैल्यू है मतलब यहाँ पे टेन यहाँ पे बार बार एलिमेंट्स का नंबर जो है वो टेन है, ठीक है? तो O of n log n is answer आगे बढ़ते हैं, ये वाला क्वेश्चन देखो। ये ज़्यादा क्वेश्चन नहीं, इसके बाद शायद एक एक और है। हाँ इसके बाद एक ही और है। I guess ठीक है, देख लेते हैं। जितने ज़्यादा क्वेश्चन करोगे उतना बेटर है। What will be the time complexity of देखो बड़ा मज़ेदार क्वेश्चन है।
कोई भी बड़े से बड़ा कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, है ना, भले वो गेट हो या जेईई एडवांस हो, उसमें कॉन्सेप्ट को मिलाने की आदत रहती है कि दो दो अलग कॉन्सेप्ट मिल जाए। तो यहाँ merge sort और फिबोनाकी, तो फिबोनाकी merge sort बना दिया है। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि क्या टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी फिबोनाकी एलिमेंट को सॉर्ट करने की यूजिंग फिबोनाकी merge sort, जिसमें merge sort तो algorithm यूज़ होती है मगर डिवीजन जो होता है वो फिबोनाकी सीरीज पे होती है। ठीक है, पहले तो पढ़ के बड़ा डर लगेगा भाई ये है क्या। ठीक है, एक बार समझा देता हूँ फिर देखना। मान लो एन जीरो है तो जीरो रहेगा, वन है तो वन रहेगा, टू है तो इन दोनों का सम वन, थ्री है तो इन दोनों का सम टू, फोर इन दोनों का सम थ्री, है ना, ऐसे करके इन दोनों का सम मतलब पिछले दो का सम यहाँ आता रहेगा। अब यहाँ कुछ कह रहा है कि डिवीजन जो होना चाहिए वो फिबोनाकी सीरीज के बेसिस पे होना चाहिए। जैसे मेरे पास एन है तो एन का डिवीजन होता है N by two, N by two कर देते हैं हम, है ना, अगले स्टेप में, मगर यहाँ फिबोनाकी बेसिस पे करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर एफ सिक्स देखें that is eight, तो इसका डिवीजन ऐसे नहीं कि चार चार होगा, नहीं, एफ फाइव और एफ फोर होगा। इसके पिछले दो नंबर्स क्या होगा, that is पाँच और तीन, पाँच और तीन कितना होता है, आठ होता है ना। समझ में आ रहा है कितना इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ पे पाँच का कैसे क्या होगा बताओ, चार और तीन, तो तीन और चार का फिबोनाकी ऑफ चार मतलब एफ चार और एफ तीन, एफ चार कितना है तीन है और एफ तीन कितना है दो है, तीन और दो कितना होता है पाँच, तो यहाँ पाँच था, है ना। तो चीज़ें समझ में आ रही है, ऐसे करके बनेगा पूरा। मैंने पूरा लिखा नहीं है मगर अंडरस्टूड है, ये भी पूरा खुलेगा और एट the end जो है वो हर वैल्यू में लास्ट में एफ वन और एफ जीरो आएगा। जाहिर सी बात है क्योंकि इसके, इसकी वैल्यू हमें गिवन होती है क्वेश्चन में, है ना। तो एफ थ्री का एफ टू और एफ वन बनेगा, एफ टू का एफ वन और एफ जीरो बनेगा, सब में ऐसा होगा, इसमें भी, इसमें भी, सब में, है ना। तो एट the end हमें समझ में आता है यहाँ एक दो तीन चार पाँच छः, के की वैल्यू छः, लेवल छः है और आठ आठ दिख रहा है, तो एफ के है ये, है ना। तो इस तरह का डिवीजन बोल रहे थे। तो फिबोनाकी ऑफ सिक्स, सिक्स क्या होता है, एक एग्जाम्पल के लिए बताया, क्वेश्चन तो फिबोनाकी ऑफ के पूछ रहा है, मैं थोड़ा नीचे करता हूँ, फिबोनाकी ऑफ के पूछ रहा है। यहाँ हम क्या करते हैं, ऑप्शन से मैच करने की कोशिश करते हैं या फिर कोई वैल्यू पुट करके देखते हैं समझने की कोशिश, तो वो कर रहे हैं अभी हम। तो यहाँ पे छः डॉट एट, तो इसका मतलब छः क्या है हमारा, के की वैल्यू है, तो यहाँ के लिख दिया। एट क्या है हमारा, एफ के है, तो फिबोनाकी ऑफ के। तो this is the time complexity of to sort fib k elements, this is the answer. As I said आखिरी क्वेश्चन और देख लो, ये इस टॉपिक का आखिरी क्वेश्चन है, फिर हम और डिवाइड एंड करके उसमें आएंगे कि एप्लीकेशंस में आएंगे, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग की वीडियो में बताया था, ठीक है। तो फॉलोअप कर रहे हो तो ध्यान रखना, ठीक है, कि what will be the worst case time complexity to convert log n sub arrays each of size n by log n into sorted array with n elements. अच्छा, इस क्वेश्चन को देखा देखा तो लग रहा है, अभी मैंने पहला क्वेश्चन ऐसे ही बताया था, मगर वो पहला क्वेश्चन में सॉर्टेड लॉग एन थे, लॉग एन सब एरेज थे, इस बार सॉर्टेड नहीं है। क्वेश्चन समझो, गहराई समझो क्वेश्चन की। क्वेश्चन कह रहा है कि what will worst case time complexity क्या होगी, जनरली वर्स्ट केस ही पता होनी चाहिए, है ना, to convert log n sub arrays, log n sub arrays हैं कितने हैं, number of sub arrays is log n, each of size n by log n into sorted arrays with n elements. एक सॉर्टेड एरे बनाएंगे जो एन एलिमेंट्स का है। अच्छा, हिंट नाम का एक चीज़ दे रखी है, log n sub arrays each of sorted individual individually use insertion sort. Insertion sort भले ही हम आगे पढ़ेंगे, मगर एक चीज़ ध्यान रखना, इंसर्शन सॉर्ट की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी एन स्क्वायर होती है। हम यूज़ कर सकते थे merge sort भी, है ना, मगर हम यहाँ क्वेश्चन में इंसर्शन बोल रखे तो देना पड़ेगा, ऐसे मान के चलो, ठीक, तो n square is the time complexity. तो हमें करना क्या है, यहाँ पे देखो n by log n is the size n by log n is the size at the end जाके लॉग एन तक जा रहा है। हम्म, ये दोनों आपस में मैच करे two n by log n two n by log n ऐसे करके इनको जोड़ा गया, आगे जाके जोड़ा गया, तुम्हें पता है कहानी, तब से जोड़ ही रहे हैं, है ना, ये एन तक जा रहा है तो टोटल लॉग एन है। और इंसर्शन सॉर्ट की वजह से ये एन बाय लॉग एन जो है उसका स्क्वायर हो जाएगा इस पर्टिकुलर के लिए। तो जब सॉल्व करेंगे तो n square by log n आ जाएगा आखिरी वाले को। और एक बार सॉर्ट हो गया तो आगे जाके तो सॉर्टिंग जो है वो इसी सॉर्टेड रहेगा, वो आगे जाके जब मिक्सअप होता रहेगा तो लॉग एन बाई टू तो हाफ तो हो ही गया है, और यहाँ पे साइज जो जाएगा two n by log n रहेगा, तो इसकी एन आ जाएगी, यहाँ से भी एन आ जाएगी, एन एलिमेंट्स। तो फाइनली जो है इन दोनों का आ, ये सब एन आता रहेगा, है ना। और तुम्हें पता है ये वाली कहानी से हम कितनी बार फैमिलियर हो चुके हैं कि यहाँ पे जो के की वैल्यू होती है वो लॉग लॉग एन होती है। तो एट द एंड हमें समझ में आया कि ये दोनों का मिला मिला करके जो आंसर आएगा, मैंने यहाँ स्टार इसलिए लिख दिया है कि स्टार को यहाँ रिप्रेजेंट कर रहा हूँ मैं, क्योंकि पीछे जगह नहीं है पेज में, है ना। तो स्टार जो है वो वैल्यू है हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की, तो उसमें n square by log n that is this plus n log log n, n तो ये रहा लॉग लॉग एन, ये कहानी हमें पहले से पता है, बस नीचे इंसर्शन सॉर्ट लग रही थी तो वो अलग से देखना पड़ेगा। इन दोनों में से बड़ा कौन, एन स्क्वायर है भाई यहाँ, तो एन स्क्वायर बड़ा होगा डेफिनेटली, ठीक है। या लॉग एन से एक बार डिवाइड कर, मल्टीप्लाई करके देख लो, तुम्हें खुद ही दिख रहा होगा कौन बड़ा है। एनीवेज ये थे हमारे क्वेश्चन, फिर होप तुम्हें कुछ इन्फॉर्मेटिव लगाओ, और लगा है तो कुछ कर दो, थोड़ा सपोर्ट कर दो, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, और algorithm में सारी वीडियोस देख रहे हो ना तुम, नहीं देख रहे हो प्लेलिस्ट चेक मारो, ऐसे समझ नहीं आएगा बीच बीच में से।